पानीपत का तृतीय युद्ध चौदह जनवरी सन सत्रह सौ इकसठ में पानीपत के मैदान में हुआ था। किसके समय में? तो बालाजी बाजीराव के समय में, नाना साहेब के समय में हुआ था। पानीपत कहाँ है? तो पानीपत वर्तमान में जो हरियाणा है, हरियाणा का, हरियाणा के पूर्वी इलाके में, यानी कि उत्तर प्रदेश के पश्चिमी इलाके में जो पानीपत है, पानीपत तो उत्तर प्रदेश में है खैर वर्तमान में, तो पानीपत वहाँ पर ये स्थान है। और एक स्थान है सोनीपत जो कि हरियाणा में है। तो हरियाणा में सोनीपत, उत्तर प्रदेश में पानीपत, ये दोनों बगल बगल में ही हैं। गाज़ियाबाद के उत्तर दिशा में जाएंगे तो वहाँ पर पड़ता है पानीपत। तो उसी पानीपत के मैदान में तीन तीन युद्ध हुए थे। यानी कह लें कि दिल्ली वाले जो स्थान था, दिल्ली के उत्तर में पानीपत था। अब पानीपत में इसके पहले भी दो युद्ध हो चुके थे। एक पंद्रह सौ छब्बीस में जो कि बाबर के बीच में हुआ था, बाबर और एक लोगों के बीच में हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम युद्ध, जिसमें बाबर विजयी रहा था। ऐसे दूसरा युद्ध हुआ और तीसरा युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था, बालाजी बालाजी बाजीराव नाना साहेब के समय में। और IAS के प्रश्न पूछा गया था आज, शायद 2018 कि 2019 में एक प्रश्न पूछा गया था इसी टाइप से, कि 2016 में पूछा गया था कि क्या कारण है कि पानीपत में ही अनेक साम्राज्य प्रकंपी लड़ाइयाँ लड़ी गई। इस प्रकार का क्वेश्चन IAS में पूछा गया था। तो उसका भी थोड़ा बहुत इसी में देखेंगे या बाद में कभी उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे कि क्या कारण था कि पानीपत में ही साम्राज्य प्रकंपी लड़ाइयाँ बार बार लड़ी गई। तो खैर उसमें से एक साम्राज्य प्रकंपी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में मराठाओं के बीच में भी हुआ था, बालाजी बाजीराव के समय में। तो अब जो है विस्तार से हम देखेंगे पानीपत का तृतीय युद्ध कैसे हुआ, कब हुआ, क्या उसके कारण और परिणाम रहे, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ध्यान होगा कि दिल्ली में जो है मराठा फर्रुखसियर को हटा करके सैयद बंधुओं को बैठा दिए थे, फिर वहाँ के जो इमादुल मुल्क को बैठा दिए थे वजीर के पद पर। इमादुल मुल्क का एक कमज़ोर समर्थन था, कमज़ोर व्यक्ति था, क्योंकि मराठों का पिट्ठू टाइप का था, ठीक से अपना विस्तार नहीं कर पा रहा था या मजबूत नहीं थी, तो इमादुल मुल्क भी कमज़ोर था, कमज़ोर था। यानी कि पूरा अगर हम स्थिति एक बार समझ लें कि दिल्ली में इमादुल मुल्क है जो कि कमज़ोर है, इधर चार परिवार, सिंधिया परिवार, होलकर परिवार, गायकवाड़ परिवार और एक परिवार पेशवा परिवार जो भोंसले परिवार हैं, वो सारे चार बड़े बड़े सरदार थे जो कि चार अलग अलग इलाकों में बटे हुए थे, जो कि पेशवा को भूल से ही कभी समर्थन करते थे या उनकी मदद करते थे।
यानी कि सरदार बट गए हैं। बालाजी विश्वनाथ ने भी सरदारों को, दक्कन के सरदारों को चौथ और सरदेशमुखी वसूलने का एक अधिकार दिया था, जो कि धीरे धीरे वो दिक्कत करने लगा बाद में, यानी कि वो अपना अलग ही राज्य बनाने लगे। जब पैसा आने लगा तो अलग ही भागने लगे, पेशवा समर्थन नहीं देते थे। मतलब दक्कन चार परिवार, दिल्ली पहले से कमज़ोर, उधर बंगाल से लड़ाई कर चुके हैं सत्रह सौ इक्यावन में जो है, इक्यावन बावन के आसपास जो है अलीवर्दी खां को पराजित करके उड़ीसा वाला इलाका पहले से उनसे हड़पे हैं, तो उधर बंगाल से रुष्ट हैं। उधर बुंदेलखंड वाले इलाके में आक्रमण हो चुका था बाजीराव प्रथम का ही, बुंदेलखंड वाले इलाके में जहाँ पे मस्तान से मस्तानी से उन्होंने ब्याह किया, तो बुंदेलखंड वाला इलाका यानी लगभग अवध से भी उनकी रुष्टता बढ़ गई। इधर मध्य प्रदेश के आसपास जो इलाके हैं वहाँ पे भी रुष्टता बढ़ी, ग्वालियर को उन्होंने लिया, अपने कब्जे में किया। तो और उधर मैसूर से भी नजराने वसूले, निज़ाम को भी उदगिर के युद्ध में हराया और भी युद्ध में हराया, वहाँ से भी सरदेशमुखी वगैरह चौथ वगैरह वसूले। तो इस तरीके से देखा जाए तो मराठा जो है पूरे भारत में, पूरे भारत को रौंदते चले जा रहे थे और मराठा शक्ति बहुत मजबूत थी। और इसी क्रम में दिल्ली के उत्तर दिशा में, पंजाब दिशा में भी वो बढ़ना शुरू कर दिया कि पंजाब पे आक्रमण करके पंजाब को भी जीत लेंगे। पंजाब को जीता भी, पंजाब पर मराठाओं का कब्जा हो गया। वहाँ पे जो पंजाब है वहाँ पे अहमद शाह अब्दाली का एक कोई शायद उनका बेटा कि कोई उनका प्रतिनिधि पंजाब में स्थापित था, तो उस प्रतिनिधि को और जो पंजाब का प्रधान था उसको भी मराठाओं ने खदेड़ दिया। तो भागते भागते गए अपने पापा के पास, अहमद शाह अब्दाली जो कि अफगानिस्तान में उस समय था, बहुत ही मजबूत वो भी था शासक अफगानिस्तान का, पंजाब पर उसका नियंत्रण चलता था। तो ये प्रतिनिधि भगते भगते जब गया वहाँ पर अहमद शाह अब्दाली के पास, और दूसरा जो पंजाब के प्रधान थे उनसे भी रुष्टता बढ़ गई, क्योंकि प्रधान वगैरह चलाते थे वहाँ के पंजाब को। इसी क्रम में अहमद शाह अब्दाली जो है आया भारत, कहा देखेंगे अब मराठा को, कितने मराठा हैं पानी में। अहमद शाह अब्दाली आया, पूरी ताकत के साथ आया, पूरी रणनीति बनाई, पूरा कूटनीति बनाया कि भारत में मराठों के दुश्मन कौन कौन से हैं। तो दो प्रमुख दुश्मन, दुश्मन तो चारों तरफ उनके हैं, मैसूर में, हैदराबाद में अलीवर्दी खां, शुजाउद्दौला जो कि अवध में है, दिल्ली के बाद पंजाब के इलाके में जाट से, रोहिलों से, गुर्जरों से, अहीरों से, सबसे उनकी नफरत थी, चारों तरफ रौंदते जा रहे थे, सबसे नफरत बढ़ी हुई थी। तो वो उसमें से जो प्रमुख लोग थे उनको अपने में अहमद शाह अब्दाली ने मिलाया। उसमें से एक नाम आता है रोहेलखंड जो है, रुहेलखंड लगभग गंगा यमुना के दोआब वाले क्षेत्र के आसपास या उत्तराखंड के आसपास वाले क्षेत्र के आसपास रुहेलखंड बोला जाता है उसे। तो रुहेलखंड में नजीबुद्दौला, नजीब शॉर्ट में लिखा हुआ है, लेकिन नजीबुद्दौला को अहमद शाह अब्दाली ने अपने मिलाया। ये ए एस ए जो है वो अहमद शाह अब्दाली लिखा हुआ है शॉर्ट में, अहमद शाह अब्दाली। इसने रुहेलखंड के शासक नजीबुद्दौला को अपने में मिलाया। और अवध का जो नवाब था जिसका नाम था शुजाउद्दौला, शॉर्ट में शुजा लिखा हुआ है, शुजाउद्दौला को भी उसने में अपने में मिलाया। और ध्यान रहे कि सन सत्रह सौ चौंसठ में ही, यानी कि इकसठ के तीन साल चार साल बाद बक्सर का युद्ध हुआ था, जिसमें अवध हार गया था। और बक्सर का युद्ध, ये सब पूरा कंटेक्स्ट समझने से पूरी तस्वीर समझ में आती है। सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली की मदद शुजाउद्दौला ने किया, क्योंकि उस समय वो मजबूत सत्ता थी उसके। अहमद शाह अब्दाली इस युद्ध में जीत गया तो जो अवध है वो और ज़्यादा अपने आप को मजबूत समझने लगा। वो जब और ज़्यादा मजबूत समझने लगा तो बंगाल से भी जो अलीवर्दी खां या जो मीर कासिम थे, उसने भी उसने समझौता किया कि हम आपका बक्सर के युद्ध में मदद तो करेंगे, लेकिन हमें बिहार वाला इलाका दे देना, हमें एक मोटी रकम दे देना। ये कब क्यों बोल पाया? क्योंकि अहमद शाह अब्दाली की उसने मदद की थी और वो मजबूत हो चुका था, इसलिए सत्रह सौ चौंसठ में वो बक्सर के युद्ध करने का भी प्लान बनाया। लेकिन उनको कुछ कमजोरियां थी, जिस कमजोरियां ये थी कि बंगाल और अवध के बीच में कुछ कह लें कि अविश्वास था, अविश्वास था, अविश्वास था उस समय, और इस डी कॉन्फिडेंस की वजह से जो है शुजाउद्दौला जो है वो बक्सर वाले युद्ध में हार गया। खैर इसमें देखेंगे सत्रह सौ इकसठ की बात है, उसके चार साल पहले की बात, तीन साल पहले की बात है।